आप लोगों को का इस नए वीडियो में स्भागर है आज के अपनी इस वीडियो में मैं आपको बताने वारा हूँ इंगलिश का ब्लूप्रिट बेसिकली इसके पहले मैंने जो मीन सब्डेट्स होते हैं हमारे कॉमर्स के उसका मैंने आपको बता दिया है एकाउंट का स्टेट्स का इको बिए और С-P का अभी यहां पर मैं आपको इंगलिश का बताने वारा हूँ लेकिन इंगलिश का जो है तो मैं उसका जैसे मेरे पास preparation हो जाएगा मैं आपको explain कर दूँगा जैसे फिलाल यह SL यानी जो second link में जो होता है दृतिय भासा वो मैंने ready कर लिया और मैं आपको explain कर देता हूँ कैसा कर दिया है इस 20 को cancel करके कितना कर दिया है 30 और इस 80 को cancel करके कितना कर दिया है 70 तो अभी 30 और 70 का ratio चल रहा है तो यह 30 और 70 का ratio जो है वह English में कैसे apply होगा उस बात को समझो देखो situation यह है कि मन में यह doubt आ रहा है कि सर इंग्लिश में तो MCQs वाला option होता ही नहीं है तो यह 30 कवर कैसे होगा तो मैं आपको अगर बता हूँ तो जो आपके true and false होते हैं देखो आपके क्या-क्या जो होते जो इसमें cover हो जाएंगे like true and false हो गया feeling the blanks हो गया ठीक है nearest meaning हो गया यह सब आपके इसी में cover हो जाएंगे nearest meaning okay so basically सारी चीज़े आपके include होगी तो अभी क्या आपको कैसे preparation करना है आपको कौन सी चीज़ों पर focus करना है तो उसके लिए मैं आपको paper style दिखा देता हूँ देखो यहां पे इन लोगों ने जो paper style दिया हो है वो अगर मैं यह आपको read करके समझाओंगा तो भी उतना खास समझ में आएगा निए इसलिए मैं आपके लिए लेकर आएगा सेंपल पेपर बिसिकली जो मार्च 23 का है और यह paper मुझे जहां तक पता आपको easily मिल जाएगा आप पेपर में लिख लेना सो देड़ आपको इजली आइडिया लग जाए कि क्या चीज़े इंप्रूव किया ह और आपको preparation कैसे करना है तो यह मार्च 23 का paper है जो भी recently हुआ था तो मैं आपको one by one करके explain करते जाता है इसी section paper में आपको easily आइडिया लग जाएगा मैंने अलड़ी नोट्स बना लिया है तो आपको दियार रखना है कि आपको भी अपने paper में लिख लेना है अगर आपके प तो सबसे पहले हम बात करते section A की तो section A में अगर मैं बात करता first question में तो इस वाले first question में कोई changes नहीं किया हुआ है मतलब क्यों कोई changes का मतलब क्या है इसमें जो चार questions रहते थे वो आज वी चारी questions रहने वाले मतलब पहले भी चार questions थे और अभी कितने रहने वाले चार questions ही रहने वाले राइट और आपको जो दूसरी बात याद रखनी है ये true and false का है true and false वाले हो के लिए आपको एक और extra मेहनत करना पड़ेगा वो ये है जो आपकी main text book है ठीक है ये भी मैं आपको चीज़े बताते जाता हूँ कि कौन से questions कहां से बनते हैं तो basically जो आपका main text book है उसमें जो pros वाला portion है एक pros होता और एक poems होता है याई जो stories वाले होते है और एक poem वाला ता है तो उसमें से जो pros वाला topic है याई जो pros वाले part है उसमें से ये true and false हाता तो आपको जब आप book read करते हो तो चीज़ों को थोड़ा सा अच्छे से ध्यान देना ठीक है उसके बाद फिर अगर बात करते हैं ये वाला second question जिसमें आपका nearest meaning लिखना होगा ध्यान से देखना है इस बात को इसमें क्या लिखना होता nearest meaning so basically ये भी आपका आपकी book में से ही आता है बाहर से नहीं आता आपकी दूसरी वाली book जो है यानि की कौन सी book supplementary वाली book लाइट ये आपका supplementary वाली book में से रहने वाला है तो उसको अच्छे से रीडिकर रीडिकर लेना जिसका नाम पूरा है supplementary reader ओके और इसमें भी कोई changes नह नहीं किया तो मैं यहां पर लिख देता हूं से उके उसके बात करते हैं नेक्स्ट वाली question की जिसमें होता है select the most appropriate phrases from the brackets and write the against the given sentences आपको इसमें चूस करके लिखना होता है अगर मैं इसकी बात करो तो इसमें भी कोई changes नहीं किया है ये भी आपका क्या रहने वाला है same to same रहन देना है इसमें से जो sentences है उसमें क्या आपको रहा है like expression choice है expression suggestions है so being contrast है या expression result है आपको चूस करके लिखना होता है फिर next है आपका select and write the most appropriate responses focusing given functions so basically इसमें भी आपका कोई changes नहीं है ये भी आपका क्या है same to same है यानि जैसा पहले था वैसे जो चार questions आते थे वो same to same रहने वाला है इसमें कोई changes नहीं किया है फिर बात करते है next वाले में next वाले में जो है select and write the most appropriate question to get the underline answer अभी यह जो underline है इसको read करना है और उसके basis पे ज इसमें थोड़ा सा changes किया है और क्या changes किया है तो basically इसमें plus one question add कर दिया है मतलब पहले तीन questions होते थे और अब कितने हो जाएंगे चार तो मैं यहाँ पर लिग देता हूँ 3 plus 1 यानि एक question क्या क्या extra add कर दिया है तो मैं यहाँ पर लिग देता हूँ plus one question plus one का मतलब एक question extra right उसके बाद आपका जो next part आता है section B so section B में आपको total यहाँ पे पहले 10 marks के थे 10 question था बट अभी इसमें 2 marks का increase कर दिया है मतलब यह है कि इसमें जो 2 questions है वो क्या हो जाएंगे extra होंगे तो यह आपको याद रहना है total कितने questions रहने वारे 12 questions पहले कितने थे 10 औ आपको paragraph होगा paragraph में से आपको रीड करके दो questions के answer देने और यह जो पूरा का पूरा paragraph होता है basically यह आपके main textbook में से होगा कहां से होगा आपका जो main textbook होता है उसमें से होगा और वो भी कौन से portion में से प्रूज वाले portion में से तो यह आपको याद रखना है basically है जब आप chapters read करते हो न अगर आपको stories का idea होगा तो आपको यह easily solve करने में help हो जाएगा plus आपके पास एक paragraph दिया ही रहता है तो paragraph read करके आपको answers लिखने होते तो यह जो portion है यह काफी easy होता बस आपको थोड़ा writing practice करना होगा आप जो answers और sentences बनाते हो न वो proper way में बना पाओ उसके बाद next आए गया आपका right short notes focusing on the question so basically आपको यहाँ पर दो short questions पहले आता था अभी क्या कर दिया है यह 2 को cancel करके सिर्फ एक short question बचानी जो 6 marks का था अभी वो कितने marks करगा 3 marks करेगा मतलब क्या क्या minus one question यानि एक question को क्या कर दिया रिडियूस कर दिया है पहले कैसा था पहले आपके पास यहाँ पे तीन options होते तीन में से दो solve करना होता था अभी कैसा दो होगा और दो में से एक solve करना होगा right यह हो गया short note में इन लोगों ने changes किया है उसके बाद आपका जो same to same ही रहने वाले उसमें कोई changes नहीं किया हुआ है यह question पूरा का पूरा same to same होगा बस आपको यह बता दूम है यह जो paragraph रहने वाला है यह भी आपका main textbook से ही रहता है जो आपकी main English की book है ना कि supplementary वाली तो main वाले textbook में से रहता है इसमें भी कोई major changes किया नहीं है उसके बाद चलते है next section पे section number c तो section number c वाला जो आपका portion होगा उसमें जितने भी paragraph आपका होंगे मतलब यह जो आपका है five marks का यह पूरा का पूरा आपका जो पहले जैसा था वैसा ही अभी रहने वाला है बस changes यह है कोई changes ने actually sorry यह आपका supplementary में से आने वाला है तो यह याद रखना उस question है कोई changes नहीं किया है और यह भी आपका कहां से आने वाला supplementary में से ही आएगा तो supplementary में से आपके तीन questions आते हैं और आपको लगबग पांच पांच ब्रस्तिंग तेरा मांक्स नहींता है 12 से 13 मांक्स तो इसको ज्यादा आपको क्या करना है दो तिन पीपर प्रेटिस कर ल एक पराग्राफ होगा और उसमें नीचे कुछ questions होते हैं questions को देखके आपको solve करना होता है तो यह भी question पहले जैसा था वैसे यानि same to same है बस आपको याद क्या रखना है यह जो paragraph होता है यह आपके book में से नहीं होता है बेसिकली जो current situation होता है उसके base पर होता है तो मैं यहा उन लोग ने newspaper में से cutting में से ले लिया है और आपको यहाद रखना है कि क्या है यह बेसिकली आपका जो current situation होता है उसमें से एक paragraph होगा तो इस paragraph को अच्छे से रिड करना कि सब को पता है कि कितने students ऐसे होगा जो daily newspaper रिड करते होगे आपको यह paragraph थोड़ा अच्छे से रिड कर changes किया है कि इसमें एक question increase कर दिया हुए पहले नहीं था मैं यहाँ पे लिए देता हूं कि plus one question पहले कितने questions थे five questions थे तो अभी कितने questions आने वाला है इसमें इसमें total six questions आने माला है तो आपका एक question increase कर दिया है और आपका यह आएगा poem पार्ट में से यह जो main textbook है उसमें से ही but कौन सा होगा poem पार्ट है आपको दिख भी रहाँ गाई poem ही है यह मुझे बताने की जरूत नहीं है वैसे आपको दिख जाता है कि poem है but still मैं बता जरूर दे रहा हूं उसके बाद next है आपका do as directed तो do as directed में कोई changes नहीं है do as directed में जो चीज़े पहले होती थी वही अब भी है तो अगर मैं यहां पे आपको paper दिखाओ तो do as directed में तो यहां पे जो इन लोगों ने new वाला दिया है न do as directed का जो new paper pattern है उसमें जो सेंपल paper दिया है उसमें basically लिखा हुए भक्ति saw an accident at the crossroad the driver draw the bus carrying school children very fast see called ambulance for help quickly an accident was seen so इसको basically active से passive कर दिया हुआ है तो यहां पे clearly यह denote कर रहा है कि यह पेसिव हो इस कर दिया है इन सेम वे आपको परगर अफ्रीड करना होता है और आपको identify करना होता है और यह भी देखो यहां पर भी the tickets of you were brought यह भी पेसिव हो इस वाला यह पतार chances होते है कि active से पेसिव हो इस वाले आने के chances होते है आपका basically दो marks का आता है total 4 marks का दो questions होते है एक 49 marks 49 number होता है एक 50 number होता है उसके बाद बढ़ते है नेक्स पपे तो नेक्स आपका क्या है रेंडर दर फॉर्वें डायलेग इंट इन डायट स्पीच आता है इन डायट स्पीच में basically इन लोगों ने एक छूटी से help की है और वो यह किया है कि एक marks reduce कर दिया है यहां पर ज़्यार परिशान होने की ज़रूत नहीं है यहां पर लिग देता माइनस वर्न मार्क रिडियूस्ट अब कंटेंड कितना रहने वाला है वो मैं नहीं कह सकता क्योंकि इसमें देखो वान टू थ्री फॉर और फाइज सेंटेंस था अब जो एक्जाम में आएगा उसमें कि ज़्यार पर लिग देखो लिए यहां पर देखो लिए आई शौद पूलिसमें एसमें और लगा के लिखना हुआ है तो यहां पर यह ऐसे आपको बना के खुछ से लिखना पड़ता था अभी क्या कि इन लोगों ने इसमें ऑप्शन देना स्टार्ट कर दिया मतलब क्या ह है कि इसमें आपके पास चार ओप्शन सोगे वर्न टू थी और फोर इन चारों ओप्शन को रिट करना होगा आपको एप्रोप्रियेट ओप्शन सेलेक्ट करके वो लिखना होगा तो मैं आपको एक बाद दिखा देता हूं पीपर में आपको एक और प्रॉपर आइडिया लग जाएगा जैसे यहां पर देखो लिखा हुआ है complete the sentences choosing correct options Sonia studies so seriously expressing result as she misses to watch her TV serial that she forgot to have her breakfast that she could forget to invite me as her brother does तो यहां पर कैसा है कि आपको चूज करके देखना लिखना है कि कौन सा वाला right होगा तो आपके पास चार options है और यहां पर लिख भी दिया है expressing result अब इन चारों में से आपको result वाला देखना कि उतना ज्यादा से रिस्टी पढ़ रही है कि भाई वो कभी-कभी क्या करते है अपना breakfast लेना भी भूल जाती है एगर बदर रस तो मुझे यह वाला ही लग रहा है मैंने पहले ही कहा I'm not that good in English मैं English का teacher नहीं हूं नहीं मैं literature का teacher हूं हा लेकिन यह है कि चीज़े practice करके कोई भी सेख सकता इस वेरी normal कहते हैं भगवान ने इतना talent तो सभी को दिया है कि आप चीजों के practice करोगे तो आपको आहीं जाएगा तो आप भी practice करो आपके पास options दे दिया है आप चार options को read करो चेक करो किसमें से कौन सा expression result हो है तो आपको थोड़ा proper way में idea लग जाएगा ठीक है तो आपको choose करके लिखना होगा तो अभी चलते next वाले पे तो next में आपका था था री राइट सुरी यह रहा हां combine the following sentences and make a meaningful sentences तो इसमें कोई changes नहीं का यह पहले जैसा था अब भी वैसा ही रहने वाला है यानि जैसा इसमें दिया हुआ है वह वैसा का वैसा एक्जाम में रहेगा उसके बाद अगर बात करते हैं question number 58 की तो यहां पर द दिया है change क्या किया है change यह किया है कि इसमें भी आपको क्या दे रिया है options जैसा मैंने बोला 30% बोलोगा MCQs करने वाले हर जगें MCQs नहीं कर सकते तो उन लोगों ने क्या किया इसकी जग़ा पर आपको option दे रिया तो आपको paper में दिखा देता हूं same to same question है जैसे यहां पर इसी को लेके उन लोगों ने copy कर दिया है तो 2023 वाला था उसी paper को लेके copy करके paper pattern बना दिया और उन लोगों ने explain किया है वह पहले ऐसा था अब ऐसा आएगा तो अब आपको practice करनी पड़ी उसके कॉड़ी उसके बाद आगे आपका section number A तो section number A में measure कोई changes नहीं किया जैसा पहले था सब कुछ वैसा ही रहने वाला है यानि पहले यह जो describe वाला था यह same to same है उसके बाद right paragraph वाला था यह भी क्या आपका same to same है जितना options था सब कुछ वैसा ही है उसके बाद आपका यह आता था लेटर portion यहां पे लिखा हुआ है ल दो में से कोई एक solve करना पड़ेगा तो आपको जो better लगता है अप prepare कर लेना उसके साब से चाहे speech के लिए prepare कर लेना चाहे लेटर के लिए prepare करना दोनों में से लिखना एक होगा पहले कैसा students को दोनों ही prepare करना पड़ता था कि दोनों में से कुछ भी पूछ लिया तो जैसे students मुझे बोले थे सार हम लेटर prepare करके गए थे और लेटर के बदले में speech आ गया बताब इचारे लेटर पीतनी मेहनत किये थे और पूछा क्या था इस पूछा था तो इसलिए आपको क्या करना है अपने आपका जो पावर है उसके अपको प्रिपेर करना है अगर मालों आपक आपका लीटर राइटिंग ठीक है किसी भी पोस्ट को लेकि आ जाएगा उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे इमेल है और यह रिपोर्ट राइटिंग है तो यह जैसा पहले था अब भी वैसा इसमें कोई चिंजिस नहीं किया है इन दोनों में से कोई एक लिखना होगा च इसमें से बताता तो आपको आईडिया शायद नहीं लग पाता उतना इसलिए मैं ने औरीजनल पेपर लिया कि जो प्रीवियर से पर इक्जान दिया है वह आपके पास आसानी से मिल जाएगा लगबख सारे स्टुडिंश के पास तो मैंने इसलिए बता दिया आपको क्या क बीडियो में कोई तक्लीप रहती है, कोई भी डाउट रहता ता आप कमेंट जरूर कर देना और अपने फ्रेंच के अशर करो और अच्छा लगता है तो इस्वह बताना नहीं अच्छा लगता है तो भी कमेंट करके बताना आपका रिवीव बहुत जरूरी हे so that मुझे आइडिया लगी कि हमें कितना क्या जो काम कर वो सही कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं ठीक है अपिलार आज के लिए तना ही मिलते हैं next class में तक तक के लिए thank you so much and have a good day